हाय फ्रेंड्स, आज मैं फिर से बहुत ही प्यारा सा स्वेटर की डिजाइन लेकर आई हूँ। देखिए ये रेडीमेड लुक में नजर आ रहा है, बहुत ही खूबसूरत डिजाइन है ये। किसी भी प्रोजेक्ट पर डाल सकते हैं इसको। लेडीज कार्डिगन, लेडीज कोटी, लेडीज स्वेटर, जेंट्स के स्वेटर पे, बच्चों के स्वेटर पे, कैप पे, शॉल पे, किसी भी प्रोजेक्ट पर डालिए। बहुत ही प्यारा डिजाइन है ये। आज मैं इसी डिजाइन को आप सभी के साथ शेयर करूंगी। वीडियो पूरा देखिएगा ताकि समझ में आए कि कैसे बना हुआ है। और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी वीडियो को नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आइए शुरू करते हैं इस डिजाइन को बताना। देखिए, और बहुत ही आसान डिजाइन है ये। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। ये देखिए पहला फंदा है तो इसको हम सीधा बुनेंगे। अब यहाँ से शुरू हो रहा है डिजाइन, तो एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा को स्लिप करेंगे इस तरह से, धागा पीछे, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा को स्लिप करेंगे, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा को स्लिप करेंगे, फिर धागा पीछे, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा को स्लिप करेंगे, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा को स्लिप करेंगे, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा को स्लिप करेंगे, धागा पीछे, फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे। इसी तरह से हम इस डिजाइन को बनाएंगे। अब आगे देखिए ये लास्ट का फंदा है तो इसको हम सीधा बुन के कंप्लीट कर लिए। अब इधर से देखिए एक फंदा उल्टा, अब यहाँ पर देखिए धागा पीछे, इन दो फंदा को लेकर हम इस तरह से बनाएंगे।
धागा अपने तरफ, एक फंदा उल्टा, फिर देखिए दो फंदा को लेकर इसमें से दो बार हम निकालेंगे धागा को, एक, अब देखिए फिर एक फंदा में से निकालेंगे दो, फिर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब ये दो फंदा है तो दोनों फंदा को एक साथ बुनेंगे, फिर एक फंदा में से हम निकालेंगे इस तरह से। धागा को एक फंदा में से निकाल लिए, फिर एक फंदा उल्टा, फिर देखिए दो फंदा को लेकर इस तरह से हम एक साथ निकालेंगे। अब इसमें से एक फंदा में से हम निकालेंगे इस तरह से। फिर देखिए एक फंदा उल्टा, दो फंदा ले लिए, दो फंदा में से एक साथ निकालेंगे। अब देखिए फिर एक फंदा में से लेकर इसको निकालेंगे इस तरह से, फिर एक फंदा उल्टा, फिर दो फंदा इस तरह से लेकर फिर एक फंदा में से निकालेंगे ऐसे करके। फिर ये एक फंदा उल्टा बुनेंगे, ये लास्ट का फंदा है तो इसको सीधा बुनकर कंप्लीट करेंगे। अब फिर देखिए सीधे की तरफ से, सॉरी ये इधर से सीधा बनेगा, इधर से उल्टा बनेगा ये। तो ये देखिए आप इसी तरह बार बार हम दोहराएंगे और ये डिजाइन बनते हुए जाएगा। ये दो रो का डिजाइन है, कंप्लीट हो गया। अब यहाँ से फिर हम दूसरा डिजाइन निकालेंगे तो उसी तरह फिर हम रिपीट करेंगे। एक फंदा उल्टा, एक फंदा को स्लिप करेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा को स्लिप करेंगे, फिर धागा पीछा, एक फंदा उल्टा, सॉरी एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा को स्लिप करेंगे, धागा पीछे, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा को स्लिप करेंगे, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा को स्लिप करेंगे, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा को स्लिप करेंगे, फिर एक फंदा सीधा। ये लास्ट का फंदा है तो इसको हम सीधा बुन के कंप्लीट करेंगे। अब इधर से देखिए ये दो रो में डिजाइन कंप्लीट हो जाता है। अब यहाँ से फिर हम उसी तरह बनाएंगे, धागा पीछे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब दो फंदा को लेकर फिर एक साथ इसमें से धागा को निकालेंगे, फिर एक फंदा में से निकालेंगे इस तरह से। फिर देखिए धागा अपने तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर दो फंदा को लेकर एक साथ निकालेंगे, फिर एक फंदा में से धागा को निकालेंगे इस तरह से, फिर एक फंदा उल्टा, फिर देखिए धागा पीछे, दो फंदा लिए और एक साथ निकालेंगे उसमें से धागा को, फिर एक फंदा में से निकालेंगे। फिर देखिए एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर देखिए एक फंदा, दो फंदा लेकर एक साथ निकालेंगे, फिर एक फंदा में से निकालेंगे, फिर एक फंदा उल्टा। इसी तरह फिर हम इसको बनाएंगे, दो फंदा को लेकर एक साथ निकालेंगे, फिर एक फंदा में से निकालेंगे धागा को, फिर एक फंदा उल्टा। ये लास्ट का फंदा है तो इसको हम सीधा बुन के कंप्लीट करेंगे। ये देखिए ये डिजाइन बन गया। इसी तरह बार बार हम रिपीट करेंगे, ये डिजाइन बनते हुए जाएगा। और फिर हम इधर से उसी तरह बनाएंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा को स्लिप करेंगे। ये देखिए बन के ये इस तरह से आएगा। कितना खूबसूरत लग रहा है ये डिजाइन। उम्मीद करती हूँ आप सभी को जरूर पसंद आया होगा ये डिजाइन। अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना मत भूलिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी वीडियो को नोटिफिकेशन मिलता रहे। और स्वस्थ रहें, खुश रहें। फिर मिलती हूँ मैं कुछ नए डिजाइन लेकर आप सभी के साथ।